बच्चों, जब भी किसी व्यक्ति को pro-rata basis पे शेयर्स मिलते हैं और वो आगे allotment नहीं देता है, तो उसके allotment का calls in arrear निकालने के लिए आपको ये फॉलोइंग स्टेप्स फॉलो करने हैं जो मैंने लिखे हुए हैं। याद रखिएगा बच्चों, ये स्टेप्स उसी व्यक्ति के लिए फॉलो किए जाते हैं जिसको pro-rata basis पे, pro-rata basis पे यानी पार्शियल बेसिस पे शेयर्स मिले होते हैं, यानी उसने मांगे ज़्यादा शेयर होते हैं, उसे मिले कम शेयर होते हैं। तो ऐसा व्यक्ति अगर allotment का पैसा नहीं देता है तो ऐसे व्यक्ति का calls in arrear निकालने के लिए ये फॉलोइंग स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहला स्टेप है कि अगर उस व्यक्ति के अप्लाइड शेयर्स गिवन नहीं हैं, यानी अलॉटेड शेयर गिवन है और अप्लाइड शेयर आपको निकालने हैं, तो उसकी कैटेगरी के सारे अप्लाइड शेयर ऊपर रखिए, उसी कैटेगरी के अलॉटेड शेयर नीचे रखिए, into share allotted to him. Clear बच्चों? अप्लाइड निकालने के लिए उसकी कैटेगरी के टोटल अप्लाइड शेयर ऊपर, उसकी कैटेगरी के टोटल अलॉटेड शेयर नीचे, into share allotted to him. वहीं अगर उसके अप्लाइड शेयर गेट दे रखे हैं और अलॉटेड शेयर निकालने हैं तो यही चीज़ रिवर्स हो जाएगी। अब उसकी कैटेगरी के टोटल अलॉटेड शेयर ऊपर रखिए, टोटल अप्लाइड शेयर नीचे रखिए, into share applied by him. तो उसके अप्लाइड शेयर निकालने हैं तो उसकी कैटेगरी के अप्लाइड ऊपर रखने हैं, अलॉटेड नीचे। और अगर उसके अलॉटेड शेयर निकालने हैं तो उसकी कैटेगरी के अलॉटेड शेयर ऊपर रखने हैं, अप्लाइड नीचे, इनटू यहाँ पर शेयर अलॉटेड और यहाँ पर share applied by him. Clear बच्चों? उसके बाद आपको अगला स्टेप ये फॉलो करना है बच्चों कि पता करिए उसका कितना पैसा एप्लीकेशन में एक्स्ट्रा आया हुआ है और जिसे allotment में ट्रांसफ़र किया गया। यानी आपको फाइंड आउट करना है excess application money paid by him which is transfer to share allotment account. तो निकालने के लिए आपको क्या करना है बच्चों, उसके अप्लाइड शेयर में से उसके अलॉटेड शेयर माइनस कर दीजिए, क्योंकि अब आपको दोनों चीज़ पता है, उसके अप्लाइड पता है तो आपने अलॉटेड निकाल लिए होंगे, अलॉटेड पता है तो आपने अप्लाइड निकाल लिए होंगे स्टेप वन से। तो उसके अप्लाइड शेयर में से उसके अलॉटेड शेयर माइनस कर दीजिए और एप्लीकेशन मनी पर शेयर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। सही है बच्चों? तो इससे ये निकल आएगा कि उसने कितना पैसा एप्लीकेशन पे एक्स्ट्रा दिया था जो allotment पे ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब उसके allotment का अरियर निकाल लीजिए। अब उसका allotment का अरियर निकालना है तो उसके अलॉटेड शेयर्स को allotment मनी पर शेयर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी उसे अभी देना कितना है, और माइनस जो आपका स्टेप टू से एक्सेस एप्लीकेशन मनी आया था जिसको allotment में ट्रांसफ़र किया गया था वो माइनस कर देना है। तो इससे उसका calls in arrear on allotment निकल आता है। तो ये तीन स्टेप्स आपको फॉलो करने होते हैं बच्चों। पहला स्टेप यही होता है कि आपको उसके अप्लाइड शेयर रखें तो अलॉटेड निकालो, अलॉटेड रखें तो अप्लाइड निकालो। आप देख लीजिएगा, शुरू में बताया था मैंने ये चीज़।
और सेकेंडली ये पता करो कि इसने कितना पैसा फालतू दिया था एप्लीकेशन पे जो उसको allotment पे ट्रांसफ़र करना पड़ा। ऐसे व्यक्ति का पैसा ऑटोमेटिकली फालतू हो जाता है क्योंकि उसने मांगे ज़्यादा शेयर्स थे तो उसने ज़्यादा शेयर के हिसाब से एप्लीकेशन मनी दे दिया, मगर उसे मिले कम शेयर थे। तो जितने शेयर उसने एक्स्ट्रा मांगे थे उनका एप्लीकेशन मनी allotment में एडजस्ट कर दिया जाता है। अब उसे allotment देना है अपने अलॉटेड शेयर्स पे ही, तो allotted share into allotment money per share minus वो एक्सेस मनी जो स्टेप टू से आपने निकाला है। इससे उसका calls in arrear और allotment निकल आता है। अगर वो फर्स्ट कॉल भी नहीं देगा तो फर्स्ट कॉल का अरियर नॉर्मल तरीके से निकलता है, तो उसके लिए कोई खास वर्किंग की जरूरत नहीं है। Simply allotted share into call money कर दीजिएगा, अरियर आ जाएगा। ये तीन स्टेप वर्किंग केवल allotment का अरियर निकालने की लिए निकालने के लिए की जाती है। मुझे उम्मीद है बच्चों आपको मेरे ये स्टेप समझ में आ गए होंगे और इस स्टेप से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, आइए एक एग्जाम्पल भी करके देख लेते हैं ताकि आपको और क्लियर हो जाए ये स्टेप्स कैसे काम करते हैं। बच्चों, एक कंपनी ने शेयर इशू किए थे 1500 और लोगों ने शेयर अप्लाई किए थे 2000 और सभी को pro rata basis पे शेयर्स दे दिए गए थे, यानी 2000 मांगने वालों को 1500 शेयर दिए गए थे। यहाँ पर मैंने दो डिफॉल्टर ले लिए हैं, एक का नाम एक्स रखा है और एक का नाम वाई रखा है। यहाँ पर एप्लीकेशन मनी दो रुपये पर शेयर रखा गया है और तीन रुपये allotment पर मनी पर शेयर रखा गया है। एक्स के तो अप्लाइड शेयर दे रखे हैं हंड्रेड, इसने भी allotment नहीं दिया। वाई के अलॉटेड शेयर दे रखे हैं आपको नाइन्टी, इसने भी allotment नहीं दिया। अब दोनों के लिए तीन स्टेप वर्किंग की जाएगी to find out their calls in arrear on allotment. Clear बच्चों? तो आइए पहले एक्स का चेक करते हैं। एक्स के क्योंकि अप्लाइड शेयर दे रखे हैं तो उसके अलॉटेड शेयर निकालने हैं। तो आप जानते हैं बच्चों उसकी कैटेगरी के अलॉटेड शेयर है पंद्रह सौ, तो पंद्रह सौ ऊपर रखेगा क्योंकि अलॉटेड निकालने हैं, और उसकी कैटेगरी अप्लाइड नीचे रखेगा। उसकी कैटेगरी अलॉटेड ऊपर अप्लाइड नीचे, into share applied by him. ठीक है बच्चों, अलॉटेड निकालने हैं इसलिए अलॉटेड वाला जो है टोटल अलॉटेड ऊपर रखेगा, टोटल अप्लाइड नीचे रखेगा उसकी कैटेगरी के, into share applied by him, उससे उसके अलॉटेड शेयर आ गए सेवेंटी फाइव। इसका मतलब उसने पच्चीस शेयर एक्स्ट्रा मांगे थे, उसे पच्चीस शेयर कम मिले हैं, तो उसका एक्सेस एप्लीकेशन मनी निकाला जाएगा his applied share minus allotted his allotted share, यानी सौ माइनस पचहत्तर यानी पच्चीस शेयर जो एक्स्ट्रा मांगे थे इंटू एप्लीकेशन मनी जो कि दो रुपये पर शेयर है। तो इसका मतलब उसके पचास रुपये पहले से आए हुए हैं। आप सिंपली सोचो बच्चों, अगर आपने सौ शेयर मांगे किसी से दो रुपये के हिसाब से तो आपने दो सौ रुपये दिए होंगे, लेकिन मिले केवल पचहत्तर शेयर, तो उसके हिसाब से तो डेढ़ सौ ही काम आए ना एप्लीकेशन पे। तो जो पच्चीस शेयर का एक्स्ट्रा पैसा है दो रुपये के हिसाब से पचास रुपये आपका आगे एडजस्ट कर लिया गया होगा। अब आगे आप जानते हैं आपको सेवेंटी फाइव शेयर्स मिले हैं तो allotment का पैसा आप सेवेंटी फाइव शेयर्स का ही दोगे, सौ का नहीं। तो इसलिए calls in arrear और allotment निकालने के लिए allotted share into allotment money per share जो कि तीन पे तीन रुपये पर शेयर था, allotted share into allotment money per share minus excess application money जो टू सेकंड स्टेप से आया था, तो दो सौ पच्चीस माइनस पचास यानी वन सेवेंटी फाइव। एक्स का अरियर आया वन सेवेंटी फाइव। अब आ जाइए वाई के अरियर्स पे।
वाई का अरियर्स आएगा इन्हीं तीन स्टेप फॉलो करके ही। अब वाई के अलॉटेड शेयर देखें तो हमें वाई के अप्लाइड शेयर निकालने हैं, यानी इस बार total applied share of their category ऊपर आएगा, अलॉटेड शेयर नीचे। जो निकालना है उसका टोटल ऊपर आ जाएगा, अप्लाइड का टोटल ऊपर, अलॉटेड का टोटल नीचे। तो दो हज़ार अपॉन पंद्रह सौ into share allotted to Y, जो कि नब्बे था। ठीक है बच्चों, तो इससे उसके अप्लाइड शेयर आ गए वन ट्वेंटी। इसका मतलब वाई ने तीस शेयर एक्स्ट्रा मांगे थे, तो उन्हीं तीस शेयर का पैसा आगे allotment में गया होगा। तीस शेयर कैसे आए, एक सौ बीस माइनस नब्बे। सेकंड स्टेप देख लीजिए, एक्सेस एप्लीकेशन मनी जो allotment में गया होगा वाई का, एक सौ बीस माइनस नब्बे यानी तीस extra share into application money per share, यानी उसका साठ रुपये एक्स्ट्रा आया हुआ है जो allotment में एडजस्ट हुआ होगा। आगे वाई भी नब्बे शेयर के हिसाब से ही पैसा देगा, एक सौ बीस के हिसाब से नहीं। मांगे उसने बेशक एक सौ बीस है, लेकिन उसे मिले तो केवल नब्बे शेयर थे, तो allotment वो नब्बे के हिसाब से देगा। नब्बे इंटू तीन जो कि allotment मनी पर शेयर है। यह आ गया दो सत्तर, दो सत्तर में से उसका साठ पहले से आया हुआ है, तो वाई का calls in arrear आ गया दो सौ दस रुपये। इस तरह से देखिए बच्चों, ये आपको तीनों स्टेप्स मैंने निकालने सिखा दिए, इनसे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन भी दे दिए। एक्स के केस में अप्लाइड शेयर देखा था, अलॉटेड निकाल लिया। वाई के केस में अलॉटेड शेयर देखा था, अप्लाइड निकाल लिया। फिर दोनों के एक्सेस एप्लीकेशन मनी निकाल लिए, applied share minus allotted share into application money per share से। फिर दोनों के allotment का अरियर निकालते समय दोनों के जो अपने अपने एक्सेस मनी थे वो माइनस कर दिए, तो उनका calls in arrear निकल के आ गया। क्लियर बच्चों? उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वर्किंग अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी बच्चों। Thank you बच्चों।